हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं अभय, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है R G P V shivani solver YouTube channel पे। आज मैं ये solar panel खरीद लिया हूँ, ये पचास वाट का है। आज मैं solar panel से एक्सपेरिमेंट करके दिखाने जा रहा हूँ ये ये solar panel से क्या क्या चल सकता है, क्या क्या हो सकता है, बैटरी चार्ज कैसे करेंगे और क्या क्या डिवाइस इस पे चला सकते हैं, वो सारा चीज मैं बताऊंगा और इसको खोल करके बताऊंगा। और ये पचास वाट का solar plate है। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे बिल है और इसका डिस्क्रिप्शन है, कुछ लिखा हुआ जो यहाँ पे कुछ बताया गया है। जो शॉर्ट सर्किट करंट यहाँ पे टू पॉइंट सेवन एम्पियर दे रहा है और वोल्टेज ओपन सर्किट वोल्टेज है twenty three point six nine. ये देखिए दोस्तों, इसका अंदर से इंटरफेस किस तरह से है और फिर इसका बाहर से कैसा है। देखिए दोस्तों, ये solar panel है, मैं इसका पीछे से दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो यहाँ पे पॉजिटिव जोड़ सकते हैं इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे निगेटिव जोड़ सकते हैं वायर, और फिर आप बैटरी चार्ज के लिए ले सकते हैं या डिवाइस चलाने के लिए ले सकते हैं। और यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीजें लिखा हुआ है, close circuit voltage, open circuit current और ओपन सर्किट वोल्टेज, ये सारी चीजें लिखा हुआ है। तो आइए दोस्तों, अब मैं इस solar panel से बैटरी चार्ज करके दिखाता हूं और DC फैन चला करके दिखाता हूं। ये मेरे पास बैटरी है, बारह volt का बैटरी है। मैं इस बैटरी को चार्ज करूंगा। आप जितना बड़ा भी बैटरी चार्ज करना चाहें वो चार्ज कर सकते हैं। मेरे पास ये बैटरी है, अभी मैं इसको चार्ज करके दिखाता हूं और फिर DC stand fan चला करके दिखाता हूं। आपको बारह volt बैटरी चार्ज करने के लिए ये solar panel charger controller खरीदना होगा। ये मैं खरीद लिया हूँ चार्जर कंट्रोलर। मैं इसमें ज्वाइंट करके दिखाता हूँ किस तरह से ज्वाइंट करना है, ये सारी चीजें मैं बताता हूँ। अभी बैटरी चार्ज करना है इस, इसको ज्वाइंट करके। तो दोस्तों, सबसे पहले solar panel में दो वायर जोड़ना है, पॉजिटिव निगेटिव, जो कि मैं जोड़ लिया हूं। मैं दिखा दे रहा हूं किस तरह से जोड़ना है। यहाँ पे देख रहे हैं, ये पैनल को आपको पेचकस से खोलना होगा। मैं खोल चुका हूं इसलिए आसानी से ऊपर खुल रहा है ये। यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे पॉजिटिव और निगेटिव दो वायर जोड़ना है। दोनों का कलर यहाँ पे सेम है, लेकिन मैं मार्का कर दिया हूँ, मार्क कर दिया हूँ कि कौन सा पॉजिटिव है कौन सा निगेटिव है। देखिए यहाँ पे ये पॉजिटिव लिखा हुआ है, इधर निगेटिव लिखा हुआ है। मैं फाइनल पॉइंट पे पॉजिटिव निगेटिव का मार्किंग कर दिया हूँ, ठीक है। तो इस तरह से दो वायर जोड़ना है। उसके बाद इस कवर को लगा देना है अच्छा तरीका से। ये यहाँ पे कवर इसको बैठा देना है, ठीक है। अब यहाँ पे दो वायर ये ज्वाइनिंग हो चुका है। अब इसको चार्जर कंट्रोलर में ज्वाइनिंग करना है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बताया गया है solar panel का कहाँ जोड़ना है, उसके बाद बैटरी को कहाँ जोड़ना है और उसके बाद आउटपुट बारह volt जो मिलेगा वो उसको कहाँ पे जोड़ना है, ये यहाँ पे दिखाया गया है। मैं इसमें बता दे रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों, इस चार्जर कंट्रोलर में सबसे फर्स्ट दो पॉइंट है, इसमें solar panel का दो वायर लगेगा। उसके बाद जो दो पॉइंट बीच में है उसमें बैटरी का पॉइंट लगेगा और इससे फाइनल दो पॉइंट से आप आउटपुट ले सकते हैं। जो भी चीज चलाना है यहाँ पे फाइनल आउटपुट लेकर के चला सकते हैं, या फिर आप डायरेक्ट फैन भी चला सकते हैं इस solar panel से, ठीक है। मैं अभी इसको धूप में रखता हूँ और डायरेक्ट चला करके बताता हूँ, उसके बाद ये चार्जर कंट्रोलर में जोड़ूंगा।
तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे solar panel को धूप में रख दिया हूँ और दो वायर कनेक्ट कर दिया हूँ। ये दोनों वायर आकर के स्टैंड फैन में डायरेक्ट जुटा हुआ है। और ये देखिए दोस्तों, इस तरह से वायर आया है और मैं यहाँ पे स्टैंड फैन में ज्वाइनिंग कर दिया हूँ। स्टैंड फैन बहुत ही स्पीड चल रहा है, बहुत ही हवा दे रहा है। ये आप इस तरह से डायरेक्ट स्टैंड फैन DC का चला सकते हैं। इस तरह का मैं स्टैंड फैन बनाया वो आप देख सकते हैं, एक वीडियो डला हुआ है इस तरह का स्टैंड फैन कैसे बनाए, DC स्टैंड फैन। इस फैन को डायरेक्ट आप solar panel से चला सकते हैं, इस तरह से देख रहे हैं। और ये स्टैंड फैन बहुत ही स्पीड दे रहा है, बहुत ही स्पीड में रोटेट कर रहा है। आप इस तरह से हवा ले सकते हैं बिल्कुल।
तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे solar panel मैं धूप में रख लिया हूँ और ये वायर आकर के डायरेक्ट इसका चार्जर कंट्रोलर से ज्वाइंट है। ये चार्जर कंट्रोलर में यहाँ पे solar panel का वायर गया है और बीच से जो निकला है ये बैटरी चार्ज के लिए निकला है। यहाँ पे बारह पॉइंट वन volt से बैटरी चार्ज हो रहा है। यहाँ पे जो बीच वाला वायर है वो बैटरी चार्जिंग के लिए जा रहा है और ये solar panel से इन हो रहा है और यहाँ पे ये जो है ये आउट हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे आउट होकर के ये फैन में गया है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे फैन बहुत ही स्पीड में चल रहा है और बहुत ही आनंददायक हवा मिल रहा है यहाँ पे। और और वो solar panel दिख रहा है आपको, डायरेक्ट यहाँ से कनेक्शन आपको पूरा दिखा रहा हूँ। और आप इससे मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। यहाँ पे दो यू एस बी दिया हुआ है, दो यू एस बी से आप दो मोबाइल डायरेक्ट चार्ज कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पे यू एस बी लगा करके मोबाइल चार्ज करके दिखा रहा हूँ। ये मैं यू एस बी लगा दिया हूँ, अब मैं मोबाइल चार्ज करने जा रहा हूँ इस पिन से, ठीक है। यहाँ पे आप पूरा मीटर में देख सकते हैं कि कौन सा आपको बंद करना है, कौन सा चालू करना है। और यहाँ पे ट्वेल्व पॉइंट फाइव वोल्टेज से चार्ज हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पे स्टैंड फैन भी चल रहा है, ये साथ साथ स्टैंड फैन चल रहा है। ये बहुत स्पीड चल रहा है, लेकिन कैमरा में आप पूरी तरह से देख नहीं पा रहे हैं, बहुत ही स्पीड फैन चल रहा है, ठीक है। और इसी तरह से आप ज्वाइन कर सकते हैं। ये ट्वेल्व पॉइंट सिक्स हो गया। ये जैसे जैसे धूप का स्ट्रेंथ बढ़ता है उस तरह से यहाँ पे वोल्टेज भी बढ़ता है।
तो ये देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पे मोबाइल चार्ज करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे यू एस बी केबल कनेक्ट कर लिया हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे चार्जिंग होने लगा है। यहाँ पे दिख रहा होगा आपको चार्जिंग पॉइंट। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल चार्ज हो रहा है। ये यू एस बी केबल से डायरेक्ट धूप से चार्ज कर रहे हैं solar panel से, और बैटरी भी चार्ज हो रहा है, बारह volt की बैटरी भी चार्ज हो रहा है, साथ साथ मोबाइल भी चार्ज हो रहा है। मैं एक बार और प्लग को इन करके दिखा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे प्लग इन किया, यहाँ पे देखिए दोस्तों चार्जिंग होने लगी है। और ये मैं solar panel से चार्ज कर रहा हूँ। यहाँ पे चार्जर कंट्रोलर लगा है और ये मोबाइल चार्ज हो रहा है, बैटरी चार्ज हो रहा है, साथ साथ फैन चल रहा है। आप आप एक समय में दो मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, अब मैं ये DC फैन को डायरेक्ट इलेक्ट्रिसिटी से चला करके दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मेरे पास एक्सटेंशन बोर्ड है, यहाँ पे मैं ऑन कर लिया हूँ। इस एक्सटेंशन बोर्ड को यहाँ पे ये एडाप्टर लगाने जा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे पॉइंट है, इस पॉइंट को मैं उस फैन में लगाने जा रहा हूँ। ये मैं जैसे ही ऑन करूंगा वो चालू हो जाएगा, ठीक है। मैं इस पॉइंट को इस फैन में लगाने जा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे पॉइंट लगा दिया हूँ। अब मैं जैसे ही स्विच ऑन करूंगा ये चलना चालू हो जाएगा। ये देख रहे हैं दोस्त, यहाँ पे स्विच ऑन करने से फैन चालू हो जा रहा है, स्विच ऑफ करने से फैन ऑफ हो जा रहा है और बहुत ही स्पीड दे रहा है। यहाँ पे बहुत ही स्पीड में फैन चालू हो जा रहा है। ये देख रहे हैं दोस्त, यहाँ पे DC फैन इलेक्ट्रिसिटी पे चल रहा है इस एडाप्टर के सहारे से। आप भी इस तरह से बना सकते हैं, चला सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो स्टैंड फैन है ये साधारण स्टैंड फैन नहीं है, इसमें बहुत ही हवा वापस आती है, आपको बहुत ही आनंददायक हवा मिलेगी। तो दोस्तों, अब मैं इसका प्राइस बता दे रहा हूँ। ये जो solar panel है ये पचास वाट का है, इसका प्राइस है ट्वेंटी फोर हंड्रेड, चौबीस सौ रुपया।
और दोस्तों ये जो चार्जर कंट्रोलर है इसका प्राइस है साढ़े छः सौ रुपया, छः सौ पचास में आप खरीद सकते हैं अमेजोन पे। ये मैं परचेज किया हूँ। यहाँ पे चार्ज कर रहा है थर्टीन पॉइंट सिक्स वोल्टेज से बैटरी को चार्ज कर रहा है। यदि बहुत ज़्यादा धूप रहता है तो ये फोर्टीन पॉइंट फाइव वोल्ट तक चार्ज कर सकता है, ठीक है, फोर्टीन पॉइंट फाइव वोल्ट से चार्ज कर सकता है। और ये दो मोबाइल यहाँ पे चार्ज कर सकते हैं। इसमें पॉइंट दिया गया है, ये आउटपुट आप इस फैन को बंद करने के लिए ये स्विच को यूज कर सकते हैं। और ये मोड चेंज करने के लिए बहुत सारी चीज़ यहाँ पे दिखाया गया है फंक्शन। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे इंडिकेट कर रहा है, ये जो बैटरी चार्ज हो रहा है वो इंडिकेट कर रहा है और थर्टीन पॉइंट सिक्स वोल्ट से बैटरी चार्ज हो रहा है। इसका मैक्सिमम मैं देखा हूँ फोर्टीन पॉइंट फाइव वोल्ट से बैटरी चार्ज कर सकता है, ठीक है। और यहाँ पे आउटपुट ये फैन के लिए है और यहाँ पे ये जो आउटपुट मिल रहा है ये बल्ब भी जला सकते हैं, एल ई डी जला सकते हैं और यहाँ पे दो मोबाइल चार्ज कर सकते हैं साथ साथ। और दोस्तों इस चार्जर कंट्रोलर में बहुत सारे फंक्शन है। एक मैनुअल गाइड देता है, उसमें आप सारे चीज़ें पढ़ सकते हैं, उसमें सारे फंक्शन जान सकते हैं उस किताब को पढ़ करके, ठीक है।